Hello everyone, मैं हूँ पोनम, गुलाब जामन खाना किसको पसंद नहीं होता, लेकिन मावा और खोय के गुलाब जामन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमेसा गुलाब जामन के लिए खोय या मावा एविलेबल नहीं रहता है घर पे, इस वीडियो में हम देखेंगे कि घर के सामान से ही किस तरह से गुलाब जामन आसानी से बनाई जा सकते हैं, मैंने यहाँ पे पैन में एक चमच घी एड़ कर दिया था, और यहाँ पे मैंने एक कटोरी सैट कर लिया है, उसी से हम सारे मेजरमेंट रखेंगे, दो कटोरी फोल्ट मैंने यहाँ पे दोड ल और आधा चमच यहां पे इलाइची दाना एड़ कर देंगे जिसको की मैंने चीनी के साथ पीस के रखा है इलाइची दाने को दीरे दीरे दूद को मिक्स करना स्टार्ट कर देंगे अच्छा सा केसर का रंग निकल के आ जाएगा दो तीन मिनिट में ही फिर हम सूजी एड़ क बताना स्टार्ट करेंगे सूजी मैं एक कप लि Dru ए लिए जो जिसे मैंने दूद ए ड़iblी के निकले से सीपॉंगों में दूद अखता है से ल जाएगा नहीं ने किछ लाएंगे चलाते रहें दोब हर यह से ड़लु जाय एक्छ को में जाए मिक्स करेंगों पड़ में प अपने घर में ट्राइक कीजिए और मेरे साथ अपनी फिराय भी साचा कीजिए किस तरह से बनके तयार हुए थे अकसर हमारे घरों में खोया या मावा एविलेबल नहीं रहता है तब यह सूजी के गुलाब जामून बहुत ही इजी है बनाना सूजी हर किसी के घर में हमेशा ह जटपट से बनके तयार हो जाते हैं कोई बहुत ज़रा जंजट नहीं है खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं कोई खा के बता भी नहीं सकता है कि यह सूजी के गुलाब जामून है मावा या खोय के नहीं है तो यहां पर चलाते चलाते मुझे 5-7 मिनिट्स हो चुका है अच्छा सा डो बनके तयार हो गया है कैमरा बलकुल भी जस्टिफाइ नहीं कर रहा है कलर बहुत ही अच्छा निकल के आ गया है केसर का अभी मैं आपको प्लेट में रखके दिखाऊंगी फिर दिखाई देगा अच्छे से बहुत परफेक्ट बनके तयार हो गया है डो और बहुत ही जटपट से बनके त्यार हो जाते हैं, अगर आपको दिखाई दे पारा हो अभी नहीं दे रहा है, इसलिए मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ, डो को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे, यह देखिए, अभी थोड़ा दिखाई दे रहा है, बहुत ही अच्छा कला निक पानी लिया है, और देखिए लिए 1.5 पानी लिया है, और चीनी लिया है, 1.5 कब पानी, 1.5 कब सुगर एड़ किया है, सुगर सीरप बनाने के लिए, चीनी को अच्छे से डिजॉर्व होने तक, मिक्स करते रहेंगे, और यहां पे भी मैं, एक पिंच सैफरन एड़ करूं बहुत ज़्यादा टाइम टिकिंग नहीं है इसको सुगर सीरब भी 5-7 मिनिट में बनके तयार हो जाता है बहुत एजी रेसिपी है कभी भी बना के रख सकते हैं घर में कोई गैस टा रहे हो तब भी बना सकते हैं या बच्चों कभी खाने का मन है तब भी आप ये गुलाब ये दोयार के लिट सकते हैं यहां परब रख सुजी कर शूट के इस राख से इस जाझन के रहना करेंगे अच्छे से इस मसल के इस इस PGD बनेंग साफ्ट और नहीगे तयार होगे तो यह अच्छे से पूरा करेंकर थ's च्रीज बना कर लेंगा में लोख साफ्ट पूरी अच्छे से स्मूथ हो जाना चाहिए यह देखिए अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो थोड़ा थोड़ा स्मूथ हो गया है मैंने आदा चम्मच घी भी एड कर दिया है जिससे की और अच्छे से स्मूथ हो जाए डो और बुलकुर परफेक्टली बनके त्यार हो गया यह देखिए बहुत ही अच्छे से कलर भी आ गया है निकल के और स्मूथ भी बन गया है अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाना स्टार्ट कर देंगे जैसे भी आपको पसंद हो वैस कोई बी क्रैक्स ना रहे अच्छे से हाथ की हतेलियों से बल्कुर मसल के गुलाब जामून बणाने हैं यह देखिए बहुती पहुत ही त्यार हो घुलेंगे यहां पर इस स्ट्रेश पर हमें बस यह ध्यान रखना है कि क्रैक्स ना हो भुलकुर परफेक्ट बनके त्यार ह यहां पर मैंने वेश्टिबल ओयल लिया है। आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं, या फिर वेश्टिबल ओयल भी ले सकते हैं. जैसे आप प्रिफर करें। एक करके एड करना स्टार्ट कर देंगे , छेज का फ्लेम मैंने रखा है। सिम टू मीडियम पर हम फ्राइब करेंगे सूजी के गुलाब जामुन अंदर तक फ्राइब होना बहुत ज़रूरी है अंदर तक सिकना बहुत ज़रूरी है इसलिए गैस का फ्लेम हम सिमी रखेंगे और अभी हम इनको कढ़ाई को बस इस तरह से दीरे-दीरे करके हिलाते रह अध्य मेसेट हैं कि आधंके सिकने में ah andere देखें कितना संदर गला निकल के आया है गुलाब जामुन का जू हमने आध हूँ पास पास के सर है तो जरूरम कीजिए अगर आपको थोड़ा सा और डार कलर चाहिए तो आप 2-3 मिनिट के लिए और फ्राय कर सकते हैं लेकिन मेरे घर में ऐसे ही पसंद करते हैं तो मैं यहाँ पर इनको निकाल लूँगी इनको खाने के बाद कोई यह नहीं बोल सकता है कि यह बेना मावे के गुलाब चमुल बना के तयार किये हैं मैंने यहाँ पर दूसरा बैच भी एड़ कर दिया है और दीरे-दीरे करके इनको भी हम फ्राय कर लेंगे इनको भी हम दीरे-दीरे करके फ्राय कर लेंगे गैस का फ्लीम सिम टू मीडियम ही रखना है सारे गुलाब जामुल अच्छे से फ्राय होके तयार हो चुके हैं अब हम सुगर सीरप में एड़ कर देंगे इनको देखिए कितने परफेक्टली कोख हुए हैं ना ही चप्टे गुलाब जामुल अंतर तक चासनी को सोक लें और फिर हम सर्फ करेंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक दे दीजे सब्सक्राइब कर दीजे मेरे चैनल को क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लेके आते रहते हूं उमीद करती हूं कि मेरा वीडियो आपको झाल